मैंने तो कभी सोचा नहीं था मेरी पुस्तक ही छप जाएगी। <laughs> जब मैंने पुस्तक लिखी तो जो हालात थे उस समय, इस विषय पर पुस्तक लिखना बहुत मुश्किल था। तो वो मैं देखती हूँ दस साल में इस देश ने कितनी प्रगति की है। हिंदू समाज के जो बुद्धिजीव थे, जो नेता थे, वो देखिए कितना अलग तरीके से सोच रहे थे और उन भक्तों को you know दिलासा दिला रहे थे कि आप फिक्र मत करिए, खंडित मूर्ति भी इतनी शक्तिशाली है।
हम्म।
मस्जिद बनाने के लगभग 300 वर्ष तक हमारे को कोई सबूत नहीं है कि वहाँ पे मुसलमान थे। जोसेफ टिफिन पहले हैं जो कहते हैं कि एक खुला जो कंपाउंड का खुला हिस्सा है वहाँ पे हिंदुओं ने बेदी बनाई है।
उसके सारे डिज़ाइन उन्होंने बना के रखे हैं स्केच हाथ से।
बिल्कुल। अब बेदी का मतलब पालना नए बच्चे के लिए।
हम्म।
28 निहंग सिक्स मस्जिद में घुस गए, हवन पूजा उन्होंने शुरू कर दिया और दीवारों पे राम राम लिख दिया।
हम्म।
ये दुनिया में एक ही मस्जिद होगी जिसका नाम मस्जिद है जन्म स्थान है। तो वो रिपोर्ट लिखते हैं और वो कहते हैं कि जब तक आप यहाँ पे नहीं आएंगे तब तक आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि राम भक्ति कितनी प्रबल है यहाँ। राम लल्ला ही अपना रास्ता ढूंढ रहे थे step by step, step by step, और हर मोड़ पर उनको ऐसे मिले लोग। भारत के कुछ English media, English medium media और कुछ इतिहासकार, उन्होंने जो इस देश के साथ गद्दारी की है, मेरे मन में यही प्रश्न आता है कि इतना आपने इस देश के साथ अन्याय किया है।
नमस्ते मैम, कैसे हैं आप?
नमस्कार नमस्कार।
मैं अभी ram mandir प्राण प्रतिष्ठा होने वाला है, तो तेरह दस साल पहले लगभग 2013 में आपने पुस्तक लिखी थी ram mandir ayodhya के ऊपर। तो जब आप लिख रहे थे 2013 में, तो क्या आपने सोचा था कि 10 साल के अंदर अंदर हम इस स्थिति में पहुंचेंगे कि जहां पे हम ram mandir की प्राण प्रतिष्ठान के ऊपर बात कर रहे होंगे?
मैंने तो कभी सोचा नहीं था मेरी पुस्तक ही छप जाएगी। <laughs> जब मैंने पुस्तक लिखी तो जो आ, हालात थे उस समय, इस विषय पर पुस्तक लिखना बहुत मुश्किल था।
हम्म।
और जो पब्लिशर्स जिनके पास मैं गई, उन्होंने कहा कि आपने बहुत अध्ययन किया है और अध्ययन में कोई कमी नहीं है, लेकिन हम आपकी पुस्तक नहीं छाप सकते क्योंकि आपने कहा है कि वहाँ पे मंदिर होना चाहिए।
हम्म। हम्म।
तो मैंने कहा कि जब सारे सबूत मैंने पेश किए हैं और आप मान रहे हैं कि मैंने बहुत अध्ययन किया है, तो छापने में क्या आपत्ति है?
हम्म।
तो उन्होंने कहा नहीं छाप, अगर आप कहती कि मस्जिद ही रहनी चाहिए तब हमको कोई आपत्ति नहीं हो सकती थी।
हम्म।
तो वो मैं देखती हूँ दस साल में इस देश ने कितनी प्रगति की है।
हम्म।
It is amazing. मेरे समय के जो भी लोग थे, किसी ने भी नहीं उम्मीद की थी कि मंदिर हमारे जीवन काल में होगा।
हम्म।
It is a remarkable development. और अब मैं ये देखती हूँ कि जैसे इनॉग्रेशन की तैयारियाँ हो रही हैं, तो एक लाइन लगी हुई है पब्लिशर्स की। हर पब्लिशर अयोध्या पे एक किताब निकालना चाह रहा है।
<laughs> और अभी तो इनको कोई फर्क नहीं पड़ता कि क्वालिटी क्या है, बस टॉपिक चाहिए।
क्वालिटी, बस उनको सिर्फ बुक चाहिए, कौन लिख रहा है, क्या लिख रहा है, छोटी है बड़ी है, कोई मतलब नहीं।
हम्म।
They just, तो देखिए दस साल में न केवल मंदिर बन रहा है, बट पब्लिशर्स उनका रुख कितना बदल गया।
हम्म। हम्म।
You know, it is really remarkable. तो इसका मतलब ये है कि हमारी सभ्यता उस मार्ग पर अब बहुत तीव्र गति से चल रही है कि अब वो वापस नहीं मुड़ेगी।
हम्म।
So it's a very very reassuring story. आप किसी भी पब्लिशिंग हाउस की फोर्थ कमिंग टाइटल्स देखिएगा, दो दो तीन तीन चार चार किताबें अयोध्या पे, कोई दो महीने में लिख रहा है, कोई चार महीने में लिख रहा है।
हम्म। हम्म।
You know, they just want that Ayodhya is selling और हमारे पास पुस्तक होनी चाहिए। तो दस वर्ष में ना केवल मेरी किताब छपी, लेकिन कितनी और छप रही है।
हम्म। हम्म। तो हम बात करेंगे अयोध्या के ऊपर भी, और Mathura काशी का एक सवाल आता है कि अयोध्या एक नारा हुआ करता था कि अयोध्या तो झांकी है, काशी Mathura बाकी है, फिर आया कि नहीं नहीं सिर्फ ये तीन बाकी नहीं है, तीस हज़ार बाकी है।
बिल्कुल।
तो ये सिलसिला पूरा इस पे बात करेंगे, लेकिन एक जनरल बात करते हैं हिस्ट्री की, medieval हिस्ट्री की जब बात करते हैं तो एक जो तथ्य निकल के आता है, जो पिक्चर निकल के आती है, वो ये है कि जो भी मंदिर बने या उसके ऊपर जो आक्रमण हुए उनको तोड़ा गया, तो जितनी भी मस्जिदें बनी वो उन्हीं मंदिरों के ऊपर क्यों बनी? क्योंकि ये चाहे ram mandir का ले लीजिए चाहे और मंदिरों का, एक ये तो है कि वो सबसे बड़ा कारण ये रहा कि हम उसको रिकवर कर पाए और आज जानते हैं कि हमको दिखता है कि भाई मंदिरों के ऊपर बनी हुई है। यही अयोध्या के केस में था, यही काशी में भी है। तो ये क्या फेनोमेना है, इस इसको थोड़ा समझाइए।
देखिए, मध्यकाल में अधिकांश मस्जिदें जो बनी वो मंदिरों के ऊपर बनी। अब ये तो है नहीं कि उस समय देश में ज़मीन की कमी थी, कमी तो नहीं थी।
हम्म।
मंदिर अगर आपको, मस्जिद आपको बनानी है, आप कहीं भी बना सकते हैं।
हम्म।
लेकिन हम जब ये इस विषय पर बात करते हैं तो हम विचारधारा जो थी, जो काम कर रही थी, उसको हम इग्नोर करते हैं, उस पर ध्यान नहीं देते। और इसमें मैं समझती हूँ कि भारत की आज़ादी के बाद एक इतिहासकारों का गुट, उनका ये उद्देश्य था कि विचारधारा, जो विचारधारा इस सभ्यता संस्कृति के विरुद्ध थी, उस विचारधारा को इग्नोर करें, उसके उसको नज़रअंदाज करें।
हम्म।
लेकिन ये विचारधारा अभी भी हम नहीं कह सकते कि थमी है, क्योंकि अभी भी जैसे बामियान बुद्धास अफगानिस्तान में तोड़े गए, पाकिस्तान में हमको कितने किस्से सुनने को आते हैं, बांग्लादेश में भी।
हम्म।
तो ये विचारधारा है। और जब हम भारत के इतिहास को समझते हैं, ना, समझने की कोशिश करते हैं, तो सबसे इम्पोर्टेंट बात ये है कि उत्तरी भारत के बारे में मैं बात कर रही हूँ, दक्षिण के बारे में बात बाद में बात कर सकते हैं। उत्तरी भारत में 18वीं शताब्दी से पहले शायद कोई भी मंदिर नहीं बचा।
हम्म।
तो आप इमेजिन करिए कितना बड़ा प्रहार था उस विचारधारा का भारत की संस्कृति और सभ्यता पर। लेकिन कोई भी मंदिर नहीं था जिस पर आक्रमण किया हो, जिसके स्थान पर मस्जिद बनाई हो, जहां से भक्त पीछे हट गए।
हम्म।
जब हम मध्यकाल की बात करते हैं उत्तरी भारत में, तो हमको ये ध्यान रखना होता है कि भारत, उत्तरी भारत के अधिकांश हिस्सों में सत्ता, जिनको हम हिंदू वर्ग कह सकते हैं, उनके हाथ में नहीं थी। और लोग इतने अमीर भी नहीं थे कि वो विशाल मंदिर बना सकें दोबारा। तो हर जगह हम देखते हैं कि मंदिर पर आक्रमण हुआ, उस स्थान के ऊपर मस्जिद बनी। लेकिन जो भक्त थे, भक्त कौन थे? साधारण लोग। वो ये सोच भी नहीं सकते थे कि हमारे पूज्य देवता के नाम पर मंदिर नहीं हो।
हम्म।
तो बहुत किस बहुत केसेस हैं जब उन्होंने खंडित मंदिरों के शेष को उठाकर एक छोटी सी मंदिर बनाया।
हम्म।
तो ये जो इतिहास है ये सारी जगह है। सोमनाथ प्रसिद्ध है, हम सबने सोमनाथ का नाम सुना है। सोमनाथ पर कम से कम छः बार आक्रमण हुए और ये मंदिरों पे जो आक्रमण हुए वो मनगढ़ंत कहानी नहीं है, क्योंकि जो प्रहार कर रहे थे वो इसको एक गर्व का कार्य मानते थे और उन्होंने, उनके इतिहासकारों ने हर अटैक को, हर प्रहार को रिकॉर्ड किया।
हम्म।
So that is one point. Second point ये है कि शायद हम में से इतने लोग नहीं जानते कि जो भक्त थे जिनके मंदिरों पर प्रहार हुआ, उन्होंने भी अपने संघर्ष को रिकॉर्ड किया।
हम्म।
तो ये जब हम मध्यकाल के इतिहास को पढ़ते हैं तो बेसिकली हम फारसी इतिहासकारों पर ध्यान देते हैं, लेकिन जो यहाँ के लोगों ने इतिहास लिखा उसके ऊपर हम ध्यान नहीं देते। महमूद गजनवी का जो सोमनाथ पर आक्रमण हुआ, एक जैन मंत्री थे, वो उन्होंने वो गवाह थे, उन्होंने देखा महमूद गजनवी का प्रहार और उन्होंने लिखा, और उन्होंने ये भी लिखा कि महमूद गजनवी ने सोमनाथ पर आक्रमण करने के बाद एक और जैन मंदिर पर आक्रमण करने की कोशिश की, लेकिन वो मूर्ति को हिलाने में असफल रहे और वो पूरा विवरण करते हैं।
हम्म। हम्म।
एक और बहुत इम्पोर्टेंट ग्रंथ है जो मध्यकाल में लिखा गया था, वो लिखा गया था जिन प्रभासूरी।
हम्म।
अब जिन प्रभासूरी ने चौदहवीं शताब्दी में अपना ग्रंथ लिखा और उस ग्रंथ में क्या क्या विशेषता है, उत्तरी भारत में जो जो स्थानों पर आक्रमण हुआ था वो हर स्थान पर गए और उन्होंने भक्तों को कहा, तुम निराश मत हो, खंडित मूर्तियां भी इतनी शक्तिशाली हैं जैसे वो पहले थी, और इन पर भरोसा करो और इन पर इनकी पूजा करते रहो जैसे पहले की थी।
हम्म।
मतलब खंडित मूर्ति, हम आज सोचते हैं कि खंडित मूर्ति की हमको नहीं पूजा करनी, तो मध्यकाल में ये जो हिंदू समाज के जो बुद्धिजीव थे, जो नेता थे, वो देखिए कितना अलग तरीके से सोच रहे थे और उन भक्तों को you know दिलासा दिला रहे थे कि आप फिक्र मत करिए, खंडित मूर्ति भी इतनी शक्तिशाली।
हम्म। हम्म।
और आ, क्योंकि इतना प्रहार हो रहा था मध्यकाल में, तो आ, एक ग्रंथ लिखा गया मध्यकाल में कि अगर मंदिर टूट गया, मूर्ति भी नहीं है, तब क्या करना है? तो वो ग्रंथ लिखता है, या अगर खतरा है तो वो लिखता है कि आप मूर्ति को बड़ी इज्जत से पूजा करके उसको ज़मीन पे दफना दीजिए। और आप सोचिए कि मूर्ति वही है और आप पूजा करिए अगर मूर्ति नहीं भी है। So you know these kind of instances are so so interesting. और since we are going to discuss Ayodhya, मैं दोबारा ये कहना चाहती हूँ कि कोई भी स्थान नहीं है जहाँ पर मंदिर टूट के मस्जिद बनी, लेकिन भक्तों ने मस्जिद के जितने करीब जा सकते थे उन्होंने मंदिर दोबारा नहीं बनाया।
हम्म।
So this is something that is really remarkable.
Ayodhya की बात करें तो जो वेदी वेदी बनाई थी जहाँ पे पूजा करते थे वो तो मस्जिद के परिसर में ही थी।
अब मैं आपको अयोध्या का परिसर का समझा देती हूँ।
हम्म।
जब हम घर बनाते हैं तो हम एक प्लॉट खरीदते हैं। प्लॉट के चारों तरफ हम बाउंड्री वॉल बनाते हैं और बाउंड्री वॉल के अंदर हमारा प्लॉट है।
हम्म।
तो ऐसा ही बाबरी मस्जिद के केस में हुआ कि बाउंड्री वॉल, उसमें एक मंदिर था, ठीक है। वो मंदिर बाबर ने 1528 में तोड़ा और वहाँ पे मस्जिद बना दी।
हम्म।
तो इसका मतलब है कि जो मंदिर का स्थान था वो खो गया। तो वहाँ पर क्योंकि हिंदुओं ने या जैन्स ने या सिखों ने कोई मंदिर मस्जिद तोड़ के दोबारा नहीं बनाया।
हम्म।
अगर मंदिर तोड़ के मस्जिद बनी है तो उन्होंने मस्जिद नहीं तोड़ी, उसके आसपास बनाया। अयोध्या की मैं उस तरह से बात नहीं करी क्योंकि 1992 में तो मस्जिद टूटी, but I am talking about other things, other place.
हम्म। hmm.
तो ये परिसर में मस्जिद थी, तो इसका मतलब है मस्जिद को नहीं तोड़ सकते थे, तो परिसर में खाली जगह बची। तो आप हैरान हो जाएंगे, मैं तो बिल्कुल हैरान थी कि मस्जिद बनने के बहुत शीघ्र बाद हमको खबरें मिलती हैं कि भक्त जो खुला एरिया है वहाँ पर घुस गए हैं
हम्म।
और वहाँ पे घुस कर वो उस खुले इलाके में, खुद खुले एरिया में जो बना सकते हैं वो बना रहे हैं। तो सबसे पहले उन्होंने बनाया जन्म स्थान।
हम्म।
उसके बाद उन्होंने बता बनाया तीन चार और छोटे छोटे बिल्डिंग्स।
हम्म।
तो ये जो सारा रिकॉर्ड है ये हमारे पास 1858 के बाद ब्रिटिश फैज़ाबाद डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में जो केसेस फाइल किए थे उसमें रिकॉर्डेड है। तो इसका मतलब ये है, अब जब ये सुप्रीम कोर्ट या इलाहाबाद हाई कोर्ट में केस गया तो इलाहाबाद हाई कोर्ट ने कहा हमको बताइए कि जन्म स्थान, छप्पर, ये जो सारे कंपाउंड में इमारतें हैं, बिल्डिंग्स हैं, ये कब बनी?
हम्म। हम्म।
ये तो है नहीं कि बाबर ने मंदिर को तोड़ दिया, मस्जिद बनाई और इन सब स्ट्रक्चर्स को छोड़ दिया। तो इसका मतलब है कि ये स्ट्रक्चर्स मस्जिद बनने के बाद, तो यही सबूत है कि भाई हिंदूज खोए हुए स्थान के जितना करीब बना सकते थे उन्होंने बनाया।
बनाया।
अब अयोध्या के बारे में सबसे पहले ये बात है, तो उन्होंने जन्म स्थान, जन्म स्थान क्या था, एक चबूतरा था,
हम्म।
उसको राम चबूतरा बोलते थे। तो वहाँ राम चबूतरा कहाँ बनाया? जहाँ से वो मस्जिद की के दर्शन कर सकते।
अच्छा।
So you know it is a very very fascinating story. अब आ, ये हमको ये जानना ज़रूरी है कि हिंदू प्रेजेंस हमको दिख रही है कि जन्म स्थान उन्हें बनाया है, सीता की रसोई है, छप्पर है और कोठड़ी है वो जो बना रहे हैं वहाँ पे और मूर्तियाँ लगाने की।
हम्म।
लेकिन 1858 मतलब बाबर के मस्जिद बनाने के लगभग 300 वर्ष तक हमारे को कोई सबूत नहीं है कि वहाँ पे मुसलमान थे।
हम्म। हम्म।
इलाहाबाद हाई कोर्ट ने आ, मस्जिद पार्टी को कहा कि मस्जिद बनी ये तो दिखता है सबको, लेकिन 300 वर्ष उस मस्जिद का क्या प्रयोग हुआ आप हमको बता दीजिए।
कोई नमाज पढ़ने का कोई रिकॉर्ड नहीं था।
कोई नहीं था।
हम्म।
तो अथवा फिर बाबर ने यहाँ पे मस्जिद क्यों बनाई? ये बहुत ज़रूरी बात है हमको समझने की।
हम्म।
अगर 300 वर्ष वहाँ पे कोई नमाज ही नहीं पढ़ रहा था तो वहाँ पे बाबर मस्जिद अगर उनको बनानी थी तो अयोध्या में और स्थानों पे भी बना सकते थे, लेकिन वो बहुत क्लियर थे कि उनको ये जगह चाहिए, इस जगह का महत्व है।
हम्म।
अब बाबर ने हिंदुस्तान से आने से पहले समरकंद इत्यादि में कोई रिकॉर्ड नहीं है कि उन्होंने मस्जिदें बनाई।
भारत में तीन मस्जिद हैं, और भी बनाई होंगी, लेकिन तीन मस्जिद हैं जिन पर हमको शिलालेख मिले हैं।
हम्म।
तो वो उसमें तो कोई शंका की बात नहीं है कि ये तीन बाबर ने बनाए। और तीन कहाँ बनाए? एक तो पानीपत पे बनाया, वो अभी भी है पानीपत, क्योंकि उन्होंने लोधी वंश को वहाँ पे हराया था और लोधी वंश की गद्दी उनको यहाँ से मिली थी।
हम्म। हम्म।
सेकंड सेकंड उन्होंने बनाया संभल में, वो भी मस्जिद अभी भी है
हम्म। और वो भी विष्णु मंदिर के
और वो मस्जिद हिंदू मंदिर को तोड़ के बनाई गई।
हम्म।
और आप मस्जिद जा, अगर जाएं तो वहाँ पे इंस्क्रिप्शन है कि मीर हिंदू बेग ने बाबर के फरमान पे ये बनाई है और मंदिर के शेष आपको वहाँ पे मस्जिद में मिलेंगे।
हम्म।
ठीक है। और संभल की क्या महत्वता थी? क्योंकि हिंदू मान्यता थी कि कल्कि अवतार का संभल में प्रकट होंगे।
जी। हम्म।
तो इमेजिन करिए क्या क्या जगह चुनी। और तीसरा था अयोध्या। अब प्रॉब्लम ये है कि हिंदूज ने तो उस जगह को नहीं छोड़ा, मस्जिद नहीं तोड़ी, ठीक है, जगह को नहीं छोड़ा, तो कंपाउंड में वो बनाते गए।
हम्म।
1858 से पहले जो इलाहाबाद हाई कोर्ट में सबूत हैं वो साबित करते हैं कि 1858 से पहले हिंदूज मस्जिद के अंदर मस्जिद के अंदर और मस्जिद के बाहर जो खुला स्थान था, दोनों जगह वो इस्तेमाल करते थे। 1858 से पहले पूरा कॉम्प्लेक्स उनके कंट्रोल में था।
हम्म।
अब सबूत की बात करते हैं। हमारे पास इसके अतिरिक्त क्या सबूत थे? इतने ज़्यादा सबूत थे। एक तो विलियम फिंच थे, इंग्लिश इंग्लिश मैन थे, एट सिक्सटीन ज़ीरो एट में वो अयोध्या आए।
हम्म। हम्म।
तो ये जो लोग आए ट्रैवलर्स,
ट्रैवलर्स का अकाउंट था और एक जो ब्रिटिश सिविल सर्वेंट्स थे उनके भी अकाउंट, दोनों बहुत महत्वपूर्ण थे इसमें।
अच्छा, एक तो ये है, अब इनको क्या पता था कि भी 300 साल बाद हमने जो लिखा है वो इतना काम आएगा, तो वो लिखते हैं कि भाई यहाँ पे आते हैं।
<laughs> वो काम आएगा। हम्म।
दूसरा था जेज, जेजुएट जोसेफ टिफिनथेला। जोसेफ टिफिनथेला 40 साल भारत रहे,
और उनके स्केचेस कितने जबरदस्त हैं।
ज़बरदस्त हैं, और 7 साल वो अवध के इलाके में रहे।
हम्म।
और जोसेफ टिफिनथेला पहले हैं जो कहते हैं कि एक खुला जो कंपाउंड का खुला हिस्सा है वहाँ पे हिंदुओं ने बेदी बनाई है।
उसके सारे डिज़ाइन उन्होंने बना के रखे हैं स्केच हाथ से।
बिल्कुल। अब बेदी का मतलब पालना नए बच्चे के लिए।
हम्म। हम्म।
और वो ये लिखते हैं कि रामनवमी में इतने लोग आते हैं यहाँ पे परिक्रमा करने के लिए, तो वो ये लिखते हैं।
हम्म।
और इम्पॉर्टेंट एक है, 1850 या 1880 में अंग्रेज सरकार ने अमीन कमीशन की स्थापना की थी और अमीन कमीशन को कहा कि इस परिसर में, बाबरी मस्जिद परिसर में जो जो बिल्डिंग्स हैं, जो जो स्ट्रक्चर्स हैं, उनकी आप रिपोर्ट हमको दीजिए, क्योंकि मस्जिद के अलावा इतनी ओपन ग्राउंड में इतनी छोटी छोटी बना दी थी महंत ने।
हम्म।
तो वो अमीन कमीशन वो बताता है। और मुझे सबसे हैरानगी की बात ये लगी, वो कहता है कि कंपाउंड दीवार के बाहर खाई परिक्रमा चार तरफ,
हम्म।
मतलब कि बाउंड्री वॉल के आगे ज़मीन धंस गई है क्योंकि इतने लोग वहाँ पे परिक्रमा करते हैं। तो इसका मतलब ये है कि जो भक्त आते थे उनके लिए पूरा परिसर पवित्र था।
हम्म।
और जब हम, हमको याद रखना चाहिए कि वहाँ पे कोई हिंदू राजा नहीं था, ये साधारण लोग थे, अपने बलबूते पे आ रहे थे, कितना कष्ट करके आ रहे थे, लेकिन राम को वो छोड़ने को तैयार नहीं।
ये है सिविलाइजेशनल मेमोरी।
हाँ, जब हम बोलते हैं कि भाई हिंदूज की कोई मेमोरी नहीं है, हम नहीं बोलते, हमको तो पता है कितनी मेमोरी थी।
हम्म।
जो हमारे क्रिटिक्स हैं, आलोचक हैं, वो कहते हैं कि भाई इनको तो इतिहास की कोई सेंस ही नहीं थी। अंग्रेज़ों ने भी ये कहा, और उसके बाद जो मार्क्सवादी उनके उत्तराधिकारी इतिहासकार आए, उन्होंने भी ये कहा कि भाई, लेकिन ये सबूत है कि कौन बोल रहा था इन लोगों को कि ये यहाँ पे जन्म जन्म स्थान था। वो तो उस स्थान को राम से इतना उनका संबंध था कि वो वहाँ पे परिक्रमा, मतलब जमीन धस गई है परिक्रमा, तो कितने लाखों लोगों ने परिक्रमा की। एक और दिलचस्प बात है, ओरछा के राजा वो कृष्ण भक्त थे और उनकी रानी वो राम भक्त थी।
हम्म।
तो उनके राजा ने कहा होगा कि भाई तुम्हारे राम भगवान तो प्रकट ही नहीं होते। तो उसने कहा मैं अयोध्या जाऊंगी राम जी के दर्शन के लिए, आप ओरछा से अयोध्या जाना उस वातावरण में कोई आसान बात नहीं थी। तो लेकिन वो गई और वहाँ पे वो रहीं, लेकिन उनको रामलला के दर्शन नहीं हुए। तो उन्होंने कहा अब मैं सरयू नदी में समाधि ले लूँगी। तो वो सरयू नदी प्रवेश करती हैं और कहती हैं कि मैं यहाँ पे अपना जीवन त्याग दूंगी। जैसे वो सरयू में प्रवेश करती हैं, उनका पाँव किसी चीज़ से कोई चीज़ दिखती है, मतलब फील होता है उनको, और वो चीखती हैं।
हम्म।
तो उनके साथ जो साथी आए थे वो एकदम कूदते हैं सरयू में कि भी क्या है यहाँ पे, और वहाँ पर उनको राजा राम की एक मूर्ति मिलती है।
हम्म।
और वो ओरछा की रानी राजा राम की मूर्ति ओरछा वापस ले जाती हैं अपने साथ, और ओरछा में आज भी आपको वो मूर्ति मिलेगी और मंदिर में स्थापित है। तो मतलब कि कितनी विचित्र कहानियां हैं।
हम्म।
हमको एक्चुअली अपने इतिहास से हम अज्ञात थे, और जो हम वेस्टर्न एजुकेटेड थे, हमको अपने इतिहास ने हमको अपने आप से नफरत करना सिखाया था। अब क्या है कि नेशनलिज्म, नेशनलिज्म ने इतनी राष्ट्रवाद की भावना ने इतना जोर पकड़ा है कि जैसे पहले नारा सुनते थे हम, गर्व से कहो हम हिंदू हैं, लेकिन पहले हम नारा ही सुनते थे।
हम्म।
अब हम देखते हैं कि लोगों में जो जान आ गई है, कॉन्फिडेंस आ गया है और गर्व है अपने इतिहास का।
हम्म।
अब मैं अखबार में पढ़ रही थी, पहले मैं आपको एक बैकग्राउंड बता देती हूँ। 1858 में, 1857 में East India Company,
official handover हो गया।
हाँ, क्योंकि ग्रेट रिवोल्ट 1857 के विद्रोह के बाद वो 1858 में अवध इलाके की एडमिनिस्ट्रेशन उनके पास आती है।
हम्म।
तो 1858 में हमारे को पहली बार सबूत मिलता है कि मुस्लिम प्रेजेंस एट बाबरी मस्जिद। अब वो कब आए? हो सकता है कि 1858 के कुछ वर्ष पहले ही आए होंगे, क्योंकि उनके पास कोई सबूत नहीं है कि हम वहाँ पे थे। उनका सबूत 1858 से आरंभ होता है।
शुरू।
और हमारा हमारा मतलब मंदिर पार्टी का सबूत William Finch, Joseph Tiffinthaler 1828 में फैज़ाबाद डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में एक ऑफिसर थे हफीजुल्ला, उन्होंने बयान दिया कि Babri Masjid is built on the site of the Ram temple and it is next to Sita की रसोई।
हम्म।
तो ये एटीन फिफ्टी, 1822 में उनका बयान था। तो ये three important evidence that we have.
हम्म।
लेकिन जो मैं बात बताना चाह रही थी कि 1858 में जो थानेदार थे अवध के, वो कंप्लेंट एफ आई आर फाइल करते हैं कि भाई ट्वेंटी एट निहंग सिक्स मस्जिद में घुस गए, हवन पूजा उन्होंने शुरू कर दिया और दीवारों पे राम राम लिख दिया।
हम्म।
कौन से स्थान की मैं घटना, ये कहाँ हुई है घटना? मस्जिद है जन्म स्थान, ये थानेदार लिखते हैं, ठीक है।
हम्म। नाम ही मस्जिद जन्म स्थान है।
और अगले दिन जो मुतवल्ली बाबरी मस्जिद के थे वो ऑफिशियल कंप्लेंट फाइल करते हैं कि ये ये हुआ, और वो क्योंकि साइन करना पड़ता है जब आप कंप्लेंट, तो वो कहते हैं मैं मुतवल्ली मस्जिद है जन्म स्थान। ये दुनिया में एक ही मस्जिद होगी जिसका नाम मस्जिद है जन्म स्थान है।
हम्म।
It was everyone knew, ये कोई सीक्रेट बात नहीं थी, उनको सबको पता था ये जन्म स्थान है। लेकिन मेरे को इस विषय में what I want to say is coming to the present. कुछ दिन पहले मैंने एक रिपोर्ट पढ़ी अखबार में कि जो निहंग सिक्स पच्चीस एटीन फिफ्टी एट में मस्जिद में घुस गए थे, उनके परिवार के लोग अब ram mandir की स्थापना की खुशी में वहाँ पे लंगर ऑफर करेंगे। आप इमेजिन करिए, उनके पूर्वज 1858 में वहाँ पे गए और उनके डिसेंडेंट्स 2024 में उनको ये याद है कि हमारे पूर्वजों ने ये काम किया था, और वो कहते हैं इस खुशी में हम जनवरी में वहाँ पे लंगर करें।
हम्म।
These are such fascinating stories. मैंने आपको बताया कि फैज़ाबाद डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में 1858 से कंप्लेंट फाइल हो गई, पहले एफआईआर हुआ, फिर मुतवल्ली ने फाइल किया। 1858 से 1947 आज़ादी तक फैज़ाबाद डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में दोनों पार्टीज़ के बहुत सारे केसेस हैं जो एक दूसरे के खिलाफ फाइल किए।
हम्म।
लेकिन हैरानगी की बात है कि वो सारे डॉक्यूमेंट्स सारे बच गए, ना कोई आंधी, ना तूफान, ना बारिश, ना दीमक।
They all are preserved. और ये बहुत इम्पॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स थी जो इलाहाबाद हाई कोर्ट के सामने पेश की गई पहली बार। तो इसमें मतलब they are so many, इतने लंबे केसेस हैं, लेकिन I will दो तीन इम्पॉर्टेंट केसेस हैं। एक तो जो मैं डिस्कस करना चाहूँगी, एक तो वहाँ पे जो ऑफिसर थे वो कहते हैं कि रामनवमी के टाइम पे लोगों की इतनी भीड़ हो जाती है कि हमको एक और रास्ता खोलना पड़ता है कि ताकि आधे जो यात्री हैं वो दूसरे रास्ते से आएँ, क्योंकि इतनी भीड़ हो जाती है हम कंट्रोल नहीं कर पाते।
हम्म।
आप इमेजिन करिए कैसे ये लोग थे, इस इनको कोई इनाम नहीं मिल रहा था, इनका कोई रिकॉर्ड नहीं हो रहा था, लेकिन अपनी भावना राम के प्रति श्रद्धा, तो वो अंग्रेज ऑफिसर लिख रहा है कि हमको रामनवमी के टाइम पे और दरवाजे खोलने पड़ते हैं, और entry points, extra entry points, क्योंकि इतना रश होता है यात्रियों का।
हम्म। हम्म।
This is really very important. और एक और केस जो मैं डिस्कस करना चाहूँगी वो है कि जो मुतवल्ली बाबरी मस्जिद के, वो एक केस फाइल करते हैं फैज़ाबाद डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में, और वो क्या कहते हैं कि कार्तिक मेला और रामनवमी में हम हमारा महंत के साथ एक समझौता था कि हम उनको और जो जो लोग वहाँ पे दुकानें इस्टेब्लिश करना चाहते हैं, स्थापित करना चाहते हैं, उनको स्थापित कर सकते हैं। क्या दुकानें, फूल की, प्रसाद की, जैसे मंदिरों के बाद आप देखते हैं ना, तो वो कहते हैं कि हमारा ये था कि जो बिक्री होती है उसका आधा हिस्सा हमको देंगे और आधा महंत रखेंगे।
हम्म। हम्म।
इमेजिन, मतलब उस टाइम तो नमाज नहीं हो रही होगी ना। <laughs> कार्तिक मेला और राम रामनवमी के टाइम तो वो कह रहे हैं कि हमने पूरा परिसर खाली कर दिया और ये
बिल्कुल। और इतनी भीड़ आ रही है, इतने लोग आ रहे हैं कि उनको, सरकार को भी लग रहा है कि इससे भी कुछ फायदा उठाया जा सकता है, रेवेन्यू आ सकता है।
और फिर वो एक नया रास्ता भी खोलते हैं, you know.
हाँ।
तो वो कहते हैं कि इस बार ना ये महंत ने अपने आप ये जो फिफ्टी फिफ्टी था वो उन्होंने हमारा हिस्सा कम कर दिया। तो वो कोर्ट को बोल रहे हैं कि भाई हमारा हिस्सा जो फिफ्टी था वो हमको दीजिए पचास प्रतिशत।
हम्म। हम्म।
तो कोर्ट बोलती है तुम जब तुम जब तुमने वहाँ पे अलाउ कर दिया दुकानों का, इसका मतलब है जो परिसर है उसका सारा तुम मालिक नहीं हो, तो तुमको कुछ नहीं मिलेगा।
हम्म।
So you know that is that. और दूसरी बात, you know जब हम अपने पूर्वजों की मतलब कि जो उन्होंने परिश्रम किया और जो इस सभ्यता को बचाए रखा, उसमें मतलब हमको ये ध्यान देना चाहिए कि जो महंत थे, मैंने आपको बताया उन्होंने चबूतरा बनाया था, वो चबूतरा 11 फुट बाय 17 फुट था और वो ओपन टू द स्काई. तो बारिश में, धूप में, सर्दी में वो वहाँ पे बैठे रहते थे, कोई छत नहीं थी।
हम्म।
आप इमेजिन करिए कि, लेकिन उनको था एक जगह नहीं छोड़नी हमको।
हम्म।
यही हम देखते हैं हर जगह कि जगह नहीं छोड़नी। मस्जिद के अंदर तो जाते ही थे 1858 तक, लेकिन वो चबूतरा नहीं छोड़ना, क्योंकि वो भी परिसर के अंदर ही है ना।
हम्म।
तो वो अंग्रेज़ों को कहते हैं, ब्रिटिश जजेस को, कि हम यहाँ पे हमको बहुत कठिनाई है, बारिश में हम भीग जाते हैं, कड़ी धूप में हमारे को इतना कष्ट होता है, और सर्दी में आप इमेजिन नहीं कर सकते हमारे को कितना प्रॉब्लम होती है। तो हम ये चाहते हैं कि ये 11 फुट बाय 17 फुट जो राम चबूतरा हमारा है, हमारे पास है, इसके ऊपर हमारे को परमिशन दीजिए, इजाज़त दीजिए कि हम यहाँ पे एक छोटा सा मंदिर बना।
हम्म।
तो ब्रिटिश जजेस, वो तो मैं मानना पड़ेगा कि ब्रिटिश न्यायाधीश जो थे, जजेस जो थे, वो बहुत फेयर थे।
हम्म।
उन्होंने सारे पेपर्स को स्टडी किया और
सारे हिस्टोरिकल रिकॉर्ड उससे पहले के सारे उनके बेसिस पे उन्होंने ये डिसीजन लिया।
बिल्कुल इतना, इतना इम्पार्शियल थे, इतने फेयर थे। ब्रिटिश रूल के और समस्याएं थीं, लेकिन मैं जो मैंने थोड़ा सा अध्ययन किया है, मैं ये नहीं कहूँगी कि उन्होंने हिंदू के साथ नाइंसाफ़ी की। तो ब्रिटिश जजेस बोलते हैं कि भाई हम समझ सकते हैं आपकी प्रॉब्लम, और हमको ये भी पता है कि पूरा राम चबूतरा आपका है, लेकिन यहाँ पर इतना विवादित स्थान है ये कि हम यहाँ पे कोई चेंज नहीं कर सकते।
हम्म। हम्म।
तो बट इमेजिन करिए, सदियों से वो लोग वहाँ पे खड़े बैठे हुए थे, महंत।
हम्म।
1912 में और 1934 में अयोध्या में दंगे हुए। दंगों का कारण, कारण क्या था? गौ हत्या हुई थी। तो 1912 में जब पहली बार ये हुआ तो Lieutenant governor north western provinces के जो गवर्नर थे वो खुद आए अयोध्या कि भाई कोई रास्ता निकाल सकें।
हम्म।
तो वो रिपोर्ट लिखते हैं और वो कहते हैं कि जब तक आप यहाँ पे नहीं आएंगे तब तक आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि राम भक्ति कितनी प्रबल है यहाँ।
हम्म।
You can not imagine the strength of devotion to Lord Ram until you come here. फिर 1934 में दोबारा गौ हत्या होती है और उस time there is an attempt to destroy Babri Masjid, ठीक है। और बाबरी मस्जिद का एक गुंबद तो गिरा देते हैं और दूसरे गुंबद पर भी प्रहार करते हैं, तब तक पुलिस पहुंच जाती है। तो इस केस में वो हिंदू कम्युनिटी, क्योंकि हिंदूज ने ही तोड़ा है मस्जिद, तो हिंदू कम्युनिटी पे जुर्माना लगाते हैं कि आपको 84,000 रुपीज़ जुर्माना आपको पे करना
हम्म। हम्म। उस समय 84 था।
पड़ेगा। 84,000 रुपीज़ कितना बिग अमाउंट, इतनी बड़ी रकम। और पिछले हफ्ते मैंने स्वराज्य मैगजीन में एक लेख पढ़ा और जो अयोध्या के जो लोग थे जिनको 84,000 रुपीज़ मिल के सरकार को देना था ताकि वो मस्जिद को रिपेयर कर दें, तो उनके परिवार के लोग, उनको कुछ लोगों को इंटरव्यू किया और उनको याद था कि हमारे परिवारों ने 84,000 रुपीज़ मिल के दिया और हम किस तरह से बर्बाद हो गए।
हम्म। हम्म।
इमेजिन करिए कि वो जो डिसेंडेंट्स हैं उन परिवारों के, अयोध्या के, जिन्होंने 84,000 रुपीज़ पेनल्टी दी, सब कुछ बेच के, 84,000 rupees was a princely amount.
सब कुछ बेच के, हम्म।
तो ये जो उनके परिवार हैं, इनके कुछ लोगों को इन्होंने इंटरव्यू किया, इनको याद था कि हमारे परिवारों ने इतनी बड़ी रकम दी और उन्होंने कहा कि हम तो बर्बाद हो गए थे, अब तक हम नहीं गरीबी को दूर कर से कर सके because of the huge penalty. तो जब हम हमको जब हम इतिहास पढ़ते हैं तो हमको we have to remember the homage.
हम्म।
ये बड़े बड़े
ये तो कहीं ना कहीं ऐसे कह सकते हैं कि 500 साल की आहुति का नतीजा है जो आज है।
बिल्कुल, लेकिन हमको याद करना चाहिए ना जिन्होंने ये किया उनको तो क्या मिला, उतना संघर्ष, उतनी कठिनाइयाँ, उतनी मुसीबतें।
बिल्कुल।
आज हम कहते हैं कि हिंदू संस्कृति, अरे हिंदू संस्कृति आपने और मैंने और किसी राजा ने नहीं, इन लोगों ने बचाई है।
हम्म।
और कितने सैकड़ों ये लोग थे।
और कोई कोना नहीं होगा देश का जहाँ से, जो आप रामनवमी की भी बात कर रहे हैं, और मैं 2017-18 में वहाँ पे गया था, तो कम से कम दस हज़ार तो उस समय आते थे डेली। और कोई ऐसा स्टेट नहीं होगा जहाँ से अगर आप पूछना शुरू करें तो पूरे भारत में और भारत के बाहर भी कोई ऐसी जगह नहीं है जहाँ से लोग नहीं आते थे।
हम्म।
तो ये जो आजकल नॉर्थ साउथ और ये सब बकवास कर रहे हैं लोग, तो आप देखिए वहाँ पे कितने साउथ से लोग आते हैं।
हम्म। बिल्कुल।
तो ये तो एक मतलब किसी की बपोती नहीं है, बल्कि हर एक हिंदू परिवार का कोई ना कोई वहाँ पे इन 500 साल में कोई योगदान जरूर रहा होगा।
बिल्कुल। और ये हम इस वक्त जब ram mandir, विशाल भव्य ram mandir बनने जा रहा है, बन गया है, तब हमको एक मिनट तो एटलीस्ट इन लोगों की याद।
बिल्कुल, बल्कि ये पूरा का पूरा जो मूवमेंट है 500 साल का पूरा, peaceful as well as violent, दोनों को पढ़ाना चाहिए स्कूलों में।
बिल्कुल।
और एक प्रॉपर कोर्स बनाना चाहिए, क्योंकि इससे बड़ा कोई मेरे ख्याल से तो पूरे दुनिया में कोई मूवमेंट नहीं है जो इतना इतना शानदार तरीके से, जो इतने लंबे तरीके से पीसफुल रहा और फिर जब ज़रूरत पड़ी तो वायलेंट भी रहा। तो कहीं ना कहीं एक सिंबॉलिक भी है जो श्री राम जो रास्ता मांगते हैं समुद्र से, और जब नहीं है समुद्र रास्ता देते तो फिर तीर भी चलाने की वो होती है।
अब ये स्कूलों में पढ़ाया जाएगा ये मैं कह नहीं सकती, लेकिन जैसे मैंने अपनी पुस्तक कभी नहीं सोचा था तो कह नहीं सकते, हो सकता है दस साल।
<laughs> तो हो सकता है कि 10 साल में पीएचडी, पीएचडी तो होना ही चाहिए इस पे कम से कम।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, you know.
बिल्कुल।
और नाइनटीन थर्टी फोर के करीब उसके बाद डेली नमाज तो ख़त्म हो गई थी, तो वहाँ पे हमारे पास रिपोर्ट्स हैं जो वक्फ कमिश्नर ने सपोर्ट पेश की थी।
हम्म।
तो वो कहते हैं कि मस्जिद बंद रहती है, लॉक्ड रहती है, और फ्राइडे को, शुक्रवार को जुम्मा नमाज के लिए वो दो घंटे पहले खुलती है और उसके बाद सफाई होके उसके बाद नमाज पढ़ते हैं, फिर बंद करते हैं।
हम्म।
और वो कहते हैं कि नमाज दो घंटे मतलब कि इतना ही मुश्किल है क्योंकि जो कंपाउंड है, परिसर के अंदर जो खुली जगह है, वहाँ पे जो लोग हैं वो इतने हॉस्टाइल हैं, इतने विरोध करते हैं हमारा वहाँ पे कि हम बस मुश्किल से वहाँ से निकल पाते हैं।
हाँ सर। हम्म।
तो इसका मतलब है नाइनटीन थर्टी, अब देखिए
ये सौ साल में भी मतलब देखिए अठारह सौ अट्ठावन के आसपास इनका शुरू होता है दखल अंदाजी और 1930 तक आ चुके हैं हम।
ठीक है, हाँ, तो कितना, कितने वर्ष?
अस्सी साल लगभग साठ साल।
और उसके बाद तो कोई, वो तो खुद उनकी रिपोर्ट्स हैं, ठीक है ना, that they only go once a week, और उसमें भी उनको कितनी मुश्किल होती।
हम्म।
तो 1934 के बाद तो नमाज ख़त्म हो गई।
हम्म।
अच्छा, और जब 1949 में रामलला प्रकट हुए, ठीक है, तब किसी मुसलमान ने, मुस्लिम ने कोर्ट में जाके नहीं कहा कि मेरी नमाज पढ़ने का जो हक है वो डिनाई हो गया। किसी ने परवाह नहीं की। No FIR was filed for claiming the establishment of a right to offer namaz.
हम्म।
किसी ने नहीं की। प्रॉब्लम किसको हुई? दिल्ली में केंद्र सरकार को।
हम्म।
तो दिल्ली में केंद्र सरकार तो हैरान हो गई कि ये क्या हो गया, रामलला प्रकट हो गए।
हम्म।
तो प्रधानमंत्री, हाँ, can you imagine,
उन्होंने ऑर्डर भी दिया था कि इसको हटाया जाए तो Nair साहब ने लिखा था कि यहाँ पे पूरे दे मतलब यहाँ पे मिल ही नहीं रहा है कोई कि जिसके हिम, हिम्मत हो कि निकाल सके।
नहीं बट कैन यू इमेजिन, अब उस समय का देखिए और आज का देखिए कि प्रधानमंत्री स्वयं उद्घाटन करेंगे,
हम्म। और ऐसा नहीं है वहाँ पे माहौल नहीं था, सोमनाथ में बाकायदा गए थे केंद्र प्रधानमंत्री नहीं गए लेकिन गृह मंत्री गए थे।
वो प्रधानमंत्री तो नहीं गए। हाँ हाँ, तो गृह मंत्री तो अगर उस टाइम के तो वो तो कहीं भी जाने को तैयार थे।
हम्म।
तो आप इमेजिन करिए, वो चिट्ठी लिखते हैं कि भाई ये तो बहुत गलत हुआ है और पाकिस्तान और कश्मीर के मैं कैसे उनके साथ बात करूँगा, ये तो बहुत गलत बात हुई।
हम्म।
और फिर वो कहते हैं के के नैयर साहब को कि कमिश्नर बोलते हैं, K K Nayyar was deputy commissioner. एक तो ये चिट्ठी प्राइम मिनिस्टर गोविंद बल्लभ पंत को लिखते हैं जो चीफ मिनिस्टर थे, ठीक है, वो वो जो उनकी चिट्ठियां हैं वो पब्लिश हो चुकी हैं।
चीफ मिनिस्टर था। हम्म। हम्म। हम्म।
तो आप ये नहीं कह सकते कि प्रधानमंत्री ने तो ये चिट्ठियां लिखी नहीं, उनके कलेक्टेड वर्क्स में वो हैं, ठीक है।
हम्म।
अब जो कमिश्नर हैं उनको फटकार हुई होगी ना, तो वो डेप्यूटी कमिश्नर के के नायर साहब को बोलते हैं कि रात को चुपचाप रामलला को यहाँ से हटा। तो K K Nayyar is another heroic son of this land, वीर पुत्र हैं इस जन्म के।
हम्म।
तो उन्होंने कहा सवाल ही नहीं उठता। मतलब आप अगर ये कह रहे हैं कि हटा दो, इसका मतलब आपको कोई आइडिया नहीं है कि लोगों की क्या श्रद्धा है इस स्थान पर।
हम्म।
और मैं तो किसी मंत्री आ, आ, किसी पुजारी को नहीं ढूंढ पाऊंगा जो ये कर देगा।
वो एक्चुअली जो जिस तरीके से उन्होंने वो लिखा है ना, वो डिप्लोमेटिक ब्रिलियंस है।
हाँ हाँ, ब्रिलियंट ब्रिलियंट, हाँ।
<laughs> कैसे मना करते हैं विदाउट सेइंग कि मतलब मैं तो चाहता हूँ और उस तरीके से, बट हाँ मैं तो हुई नहीं मतलब।
नहीं, मैं मैं तो हुई नहीं। हाँ, और फिर वो ये कहते हैं कि मैं एक सुझाव देता हूँ, रामलला प्रकट हो गए तो उनकी पूजा में कोई अड़चन नहीं आनी चाहिए, तो हर रोज़ पुजारी आएंगे और नियम अनुसार पूजा करेंगे।
हम्म।
लेकिन जब तक ये कोर्ट फैसला नहीं करती, हिंदूज और मुस्लिम्स को उस साइट पर नहीं आने देंगे। तो मतलब कि राम लल्ला ही अपना रास्ता ढूंढ रहे थे, step by step, step by step, और हर मोड़ पर उनको ऐसे मिले लोग।
हम्म।
You know, it is really remarkable. And when we talk about Ayodhya, हमको ये भी ध्यान रखना चाहिए कि 500 साल में ये पहली बार है जब हिंदुओं को अपना पवित्र स्थान वापस मिला है।
हम्म।
This is something that is really 500 साल, और इमेजिन करिए, कोई इमेजिन कर सकता है?
सिर्फ हिंदुओं को ही नहीं मिला है, पूरे विश्व में, मतलब हिंदुओं को तो पहला है, लेकिन पूरे विश्व में कोई भी कम्युनिटी ऐसी नहीं है सिवाय इस इंस्टेंस के जहां पे किसी को भी मिला हो।
हाँ हाँ, बिल्कुल नहीं। लेकिन इसमें मैं कहना चाहूँगी, आप पेगन सिविलाइजेशंस की बात कर रहे हैं, वो बिल्कुल ठीक है, वो तो ख़त्म ही हो गई।
वो तो रही नहीं। हम्म।
कहाँ है पेगन सिविलाइजेशन जो ओरिजिनल सिविलाइजेशंस है? और हमारी संस्कृति अब राखी गढ़ी में बताया गया कि आठ हज़ार साल पहले की है, तो आप इमेजिन करिए कंटिन्यूअस, ठीक है।
आठ। हम्म।
लेकिन स्पेन में जो एस्टैब्लिश्ड सोसाइटी थी, तो जब अरब आर्मीज उन्होंने प्रवेश किया तो कोई भी कैथीड्रल या चर्च नहीं थी जिसको उन्होंने मस्जिद नहीं बनाया।
हम्म।
लेकिन जब स्पेन के लोगों ने अरब आर्मीज़ को हटाया, निकाला, तो कोई मस्जिद नहीं थी जिसको उन्होंने वापस कैथीड्रल नहीं बनाया। लेकिन आपकी बात बिल्कुल सही है कि पेगन, अब पेगन शब्द आ, सही शब्द है या नहीं है, आ, लेकिन भारत के अलावा सब जगह वो उनका कोई नाम निशान नहीं।
हम्म।
और हम we have really become a very strong, अब राष्ट्रवाद की भावना इतनी स्ट्रांग हो गई है in the last few decades, you know.
Hmm.
So it is a major journey that the Hindu और इंडियन संस्कृति सभ्यता ने तैयार की है।
इसमें मैं दो और एस्पेक्ट पे बात करना चाहूँगा। एक तो जो आर्कियोलॉजिकल सर्वे हुआ, आज हम देख पा रहे हैं कि काशी में जो हो रहा है वो अभी चल ही रहा है, अभी कोर्ट में आना है उसका, लेकिन ऐसा ही सर्वे 2003 में मार्च में शुरू हुआ था और वो भी बहुत बड़ा एक एस्पेक्ट था जिसके थ्रू मतलब ऐसी फाइंडिंग्स निकली।
अयोध्या में?
हाँ जी, बी आर मनी जी के अंडर में जो हुआ था, तो वो एक बहुत ही इम्पोर्टेंट और क्रिटिकल फाइंडिंग्स थी जिसकी वजह से कोर्ट को भी ये हुआ कि अब अब तो इसको डिनाई कर ही नहीं सकते।
जी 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 जी,
तो एक वो एस्पेक्ट पे मैं आप थोड़ा बात करें, उसके बाद उसी से जुड़ा हुआ एक और मैं सवाल है जो लोगों को जानना चाहिए।
ठीक है। अब पहले बात मैं ये कहना चाहूँगी कि भारत के कुछ English media, English medium media और कुछ इतिहासकार, उन्होंने जो इस देश के साथ गद्दारी की है उसको हमको ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि जो मंदिर पार्टी के पास सबूत था वो सारा सबूत 1947 पे था, ऑलरेडी था।
हम्म।
तो जो वर्डिक्ट सुप्रीम कोर्ट ने दी और जो इलाहाबाद हाई कोर्ट ने दी वो 1947 में भी दे सकते, क्योंकि सारा सबूत British judgments, judicial records, revenue records, ये सब पहले से ही थे। सिर्फ जो ऐड हुआ है वो है एएसआई रिपोर्ट। अब ये ASI report Allahabad high court को पता था कि इस पर बहुत विवाद हो सकता है, तो उन्होंने कुछ शर्तें रखी। उन्होंने कहा कि किसी भी दिन खुदाई नहीं होगी अगर दोनों पक्ष के लोग वहाँ पे उपस्थित नहीं हैं, मस्जिद पार्टी और मंदिर।
हम्म।
और हर रोज़ जो खुदाई में मिलता है वो रजिस्टर में लिखा जाएगा और दोनों पार्टी के लोग उसको साइन करेंगे। तो कोर्ट ने इतने, इससे ज़्यादा निष्पक्ष क्या हो सकती है कोर्ट।
सही बात।
तो जो खुदाई हुई वो हैरानगी की इस बात, ये बात थी कि उसने साबित किया कि उस स्थान पर continuous occupation from second millennium BC, second millennium BC से वहाँ पर एक के बाद एक कंटिन्यूस ऑक्यूपेशन था, वो स्थान कभी खाली नहीं था। और वहाँ पर कोई महल राजा का या कोई लोगों के घर नहीं थे, एक के बाद एक रिलीजियस स्ट्रक्चर्स वहाँ पे बने थे और वो पूरी विवरण करती हैं।
हम्म।
हमारे लिए ये ज़रूरी है, इंटरेस्टिंग है कि एएसआई रिपोर्ट के हिसाब से, के अनुसार दसवीं शताब्दी में एक मंदिर बना और एएसआई रिपोर्ट ये नहीं कहती, वो सिर्फ कहती है कि मंदिर शॉर्ट लिव्ड था, उसका बहुत कम समय तक वो रहा और उस शॉर्ट लिव्ड स्ट्रक्चर के ऊपर बारहवीं शताब्दी में ये विशाल मंदिर बना जिसको बाबर ने डिस्ट्रॉय किया। अब ये दसवीं शताब्दी का जो मंदिर था, जो एएसआई रिपोर्ट कहती है इसका काल बहुत कम था, इसका क्या क्या हुआ इस मंदिर का?
हम्म।
जैसे हम जानते हैं कि आ, हिंदू धर्मशास्त्र के अनुसार एक स्थान जो मंदिर का हो गया है वो मंदिर कभी नहीं खो सकता, चाहे विदेशी उसको ऑक्यूपाई करें थाउजेंड्स ऑफ इयर्स, कोई बाहर का आके या कोई और आके उस स्थान पर कब्जा कर ले तब भी वो स्थान मंदिर का ही स्थान है। तो अब ये आ, हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि टेंथ इलेवेंथ सेंचुरी का जो मंदिर था उसका क्या हशर हुआ, क्योंकि हमको पता है कि महमूद गजनवी के पुत्र का पहला आक्रमण यहाँ पर हुआ।
हम्म।
तो हो सकता है कि वो दसवीं ग्यारहवीं शताब्दी का मंदिर पहले वेव ऑफ तुर्की आक्रमण ने आक्रमणों में वो टूटा गया और बारहवीं शताब्दी में वो विशाल मंदिर बना और उस मंदिर का इतिहास शिलालेख जो मंदिर की दीवारों से, मस्जिद की दीवारों से गिरा 1992, उसमें पूरा विवरण है।
थोड़ा हम्म।
और वो जो शिलालेख है उसमें बताते हैं कि गो गहड़वाल राजा गोविंद चंद्र, उनके समय ये मंदिर बना।
हम्म।
किसने बनाया? उनके एक फ्यूडेटरी थे, उनका नाम, उनका परिवार। लास्ट सेंटेंस बहुत इंटरेस्टिंग है। वो कहते हैं कि वेस्टर्नर्स का डर वेस्टर्नर्स का भय को हमने ख़त्म किया है। वेस्टर्नर्स का भय कौन है? इसका मतलब है वो रेफर कर रहे हैं पहले तुर्की आक्रमण। So it's very very interesting.
हम्म। और आखिरी में ये जो आपने बात की कि जो हिस्टोरियंस हैं जिन्होंने गद्दारी की ना केवल देश के खिलाफ बल्कि सभ्यता, अपनी सभ्यता के खिलाफ, उनका ये जितने भी अटेम्प्ट थे, चाहे आर्कियोलॉजिकल सर्वे हो और प्रूफ हो, इतने झूठ मतलब उसके अराउंड बनाया। कभी बोला कि जैन मंदिर था उसको तोड़ के हिंदू मंदिर बनाया, कभी बोला बुद्धिस्ट मंदिर था। जब त्रेता का ठाकुर का जो इंस्क्रिप्शन था वो मिला तो बोला कि नहीं लखनऊ उसके म्यूजियम से चुरा के यहाँ पे रख दिया। तो मतलब इतने सारे झूठ फरेब इन्होंने बनाए। आ, आप उस समय you were very much active, you were a historian who was engaged in writing. आपके मन में क्या बीत रहा था? मतलब आपके आपके जनरेशन के लोग हैं ये, तो आप क्या सोच रहे थे कि यार ये लोग क्या कर रहे हैं? और बात ऐसे करते थे कि जैसे यही अथॉरिटी है, historians report to the nation.
और उनको जो मीडिया में इतनी स्पेस दी जाती थी, जो अध्ययन कर रहा था उसको पता था ये सारा झूठ है, लेकिन हमारे पास कोई एवेन्यू नहीं था, हम अपनी बात कहाँ लिखें।
Hmm hmm
अखबारों में कोई हमको स्पेस नहीं थी, किताब छापने में भी कितनी, छपने में भी कितनी दिक्कत थी।
hmm hmm
तो वो तो छोड़िए, लेकिन मेरे को ये प्रश्न उठता है कि अब जब उनका टोटल एक्सपोजर हो गया, जब उनकी जो करतूतें हैं सामने आ गई, तो कोई भला मानस वो प्रायश्चित की भावना तो प्रकट करेगा कि भाई हमने गलत इतिहास का प्रचार किया, हम इतिहास को गलत तरीके से समझे, तथ्यों को हमने ठीक तरह से नहीं समझा, हमारी वजह से इस देश में इतनी देर तक इतनी टेंशन्स, वाद विवाद हुए जिसकी कोई ज़रूरत नहीं थी, क्योंकि सारा सबूत एक तरफ था।
हम्म हम्म हम्म
देखिए, मस्जिद पार्टी के पास सबूत क्या था? 300 साल आप थे नहीं, और उसके बाद 1934 से आप खुद कह रहे हैं कि हम नहीं हैं।
हम्म
जब रामलला प्रकट होते हैं 1949 में, तब आप एफआईआर भी नहीं फाइल करते।
हम्म।
तो किस, कौन सी बेसिस पे आप उनको सपोर्ट कर रहे थे? देखिए, इतिहासकार का कर्तव्य होता है कि वो तथ्यों को सामने लाए। अब ये नहीं है कि भाई आप तथ्यों,
जो तथ्य आ रहे हैं उनको झुठलाने की कोशिश करें।
बिल्कुल, so but it is sad.
hmm.
लेकिन इसका एक फ़ायदा है। फ़ायदा ये है कि Mathura और काशी में मेरे को इन दिग्गजों की आवाज़ नहीं सुनाई दे रही।
<laughs> हाँ, ये तो है क्योंकि क्रेडिबिलिटी खत्म हो गई ना।
You know, they are not ख़त्म हो गई। अब कुछ नहीं।
हम्म।
अब मैंने इन बड़े बड़े दिग्गजों को उनका कोई प्रतिक्रिया नहीं,
हम्म, क्योंकि सारे झूठ उन्होंने वहीं खर्च कर दिए।
सारे झूठ नहीं पे। और एक्चुअली इन इनको ये सोच भी नहीं सकते थे इनकी हार होगी।
हम्म।
सुप्रीम कोर्ट में जब ये फाइनल हियरिंग हो रही थी तो इनके वकील इतने गुस्से में थे, इन्होंने हिंदू पार्टी के पेपर्स जो वो कोर्ट में पेश कर रहे थे, कोर्ट के सामने उसको फाड़ना शुरू किया,
हम्म। हम्म।
क्योंकि इनको पता चल गया कि भाई हार होने वाली है और हार के लिए ये एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे। लेकिन मतलब in the sense it is the triumph of people,
हम्म।
ये सारी जीत आम लोगों की है।
अब ये एक जो बोला जाता है कि बहुत बड़ी जीत थी अयोध्या की, और उसमें अगर हम काशी और Mathura को लें तो कंपैरेटिवली काशी और Mathura तो आसान है वापस करना।
Mathura तो बिल्कुल फूल प्रूफ है, क्योंकि आ, आ, अपनी पुस्तक में मैंने आ, जो मैंने पुस्तक लिखी है तो मैंने दिखाया है कि पहला शिलालेख जो Mathura से मिला वो ढाई हज़ार साल पहले का है।
हम्म। हम्म।
और जब हम Mathura की बात करते हैं, काशी की भी बात करते हैं, तो हमको ये याद रखना है कि वहाँ पर कितनी बार अटैक हुए। महमूद गजनवी से लेके अहमद शाह अब्दाली, हर सुल्तान ने आक्रमण किए Mathura पे।
हम्म।
तो जो सबूत बचा है वो तो बाय चांस बचा है ना, और कोई सबूत पूरा बचा नहीं, और अधिकांश सबूत तो खो गए, नष्ट हो गए।
हम्म।
लेकिन जो सबूत बचे हैं उनके आधार पर भी हम Mathura पर प्रहार का इतिहास लिख सकते हैं और Mathura पर Vasudeva Krishna का प्रेजेंस हम डॉक्यूमेंट कर सकते हैं। शिलालेख जो पहला शिलालेख ढाई हज़ार साल पहले का है। तो और क्या चाहिए आपको?
हम्म।
अगर आप नहीं देखना चाहते हैं तो वो अलग बात है, लेकिन Mathura में इतना शिलालेख, इतने शिलालेख हैं।
और इतिहास के हिसाब से भी बहुत हिस्टोरिकल डॉक्यूमेंटेशन है, क्योंकि दिल्ली के पास था, सबसे ज़्यादा आक्रमण हुए, लोगों ने उसके बारे में लिखा भी और बार-बार वहाँ पे मंदिर भी बना।
बिल्कुल। बिल्कुल। और वहाँ पे भी, Mathura में भी
हम्म।
ब्रिटिश कोर्ट्स जो हैं उन्होंने जो इनमें फैसले किए वो सारी जजमेंट्स बची हुई हैं एंड they are fabulous. और ब्रिटिश जजेस ने ईदगाह पार्टी को कहा कि आप डॉक्यूमेंट्स को ना फ़र्ज़ मत करना शुरू कीजिए, फॉर्जरी मत कीजिए।
हम्म। हम्म।
उन्होंने कटरा केशव देव जहाँ पे नाम था वहाँ पे आ, उसको काट के आ, कटरा ईदगाह।
हम्म।
तो कोर्ट ने कहा आप क्या कर रहे हैं? अयोध्या में भी उन्होंने डॉक्यूमेंट्स को फॉर्ज किया और क्या किया, जहाँ पे मस्जिद लिखा था ना, ना सॉरी, वहाँ पे जन्म स्थान लिखा था अयोध्या पे, वहाँ पे उन्होंने पेन से ऊपर लिख दिया और बाबरी मस्जिद।
हम्म। हम्म।
तो वो सब, वो जो उन्होंने फॉर्जरी की वो इंडिपेंडेंस के बाद की है, नाइनटीन नाइन्टीज़ की है।
हम्म।
और वो पकड़े गए क्योंकि पहले की इंक और नाइनटीन नाइन्टीज़ की इंक में तो कितना फ़र्क होगा।
हम्म।
हैंडराइटिंग अलग थी, निब अलग थी, पेन, तो पकड़े गए।
हम्म।
और उनको ये नहीं ख्याल आए कि ये डॉक्यूमेंट्स के दो सेट हैं, तो एक सेट जो उनके हाथ लगा उसमें तो उन्होंने कर दिया फॉर्जरी, और दूसरा सेट ऑफ वही डॉक्यूमेंट्स
हम्म, बताओ इसके लिए इनको सजा क्यों नहीं हो रही है?
क्यों नहीं?
हाँ।
मेरे को, मेरे मन में यही प्रश्न आता है कि इतना आपने इस देश के साथ अन्याय किया है तो कोई सज़ा नहीं, माफ़ी नहीं, सज़ा नहीं।
हम्म।
तो यही कहानी Mathura में है। Mathura में भी at least eight ten cases in the court I am aware of, जो मंदिर और मस्जिद पार्टी के बीच में है, और हर केस में मस्जिद पार्टी हारी है और ब्रिटिश जज ने कहा है अब बार बार आप वही केस लेके आ रहे हैं, जब आपके पास कोई सबूत नहीं है तो बार बार वो केस क्यों लेके आ रहे हैं?
हम्म। हम्म। हम्म।
So the case in Mathura is very strong. Problem सिर्फ Mathura में ये है जो मैं समझ रही हूँ, क्योंकि last eye witness account Mathura उस इलाके की अलेक्जेंडर कनिंगहैम की है।
हम्म।
Alexander Cunningham director general of the archaeological survey of India थे। उन्होंने पाँच छः बार Mathura का दौरा किया और हर बार रिपोर्ट पेश की, और जो लास्ट रिपोर्ट उनके है वो बहुत महत्वपूर्ण है। उन्होंने कहा मैंने इस मंदिर की नींव देखी है, फाउंडेशन, और मैं कह सकता हूँ कि ये पूरे भारत में one of the biggest temples हुआ करता था।
हम्म। अच्छा।
हाँ, और वो कहते हैं कि ईदगाह जो है वो खंडर हो गया है, इसकी दीव-, दीवारों में, छतों में इतने दरार पड़ गए हैं, इसको तो डिमोलिश करके यहाँ पर एक्सकवेशंस हो सकते हैं।
हम्म। हम्म।
ठीक है।
हम्म।
अब प्रॉब्लम ये है कि जो मस्जिद बनी हुई है अब, ये तो दरार नहीं है इसमें, ये तो नई मस्जिद है। तो लोगों का कहना है कि 1968 में केंद्रीय सरकार ने समझौता किया ईदगाह पार्टी और उनको कटरा केशव देव के दो एकड़ ज़मीन दे दी। जबकि कट
केंद्र सरकार ने या उत्तर प्रदेश सरकार ने?
अब मुझे लगता नहीं कि उत्तर प्रदेश सरकार बिना केंद्र सरकार की सहमति से ये कर सकती है।
हम्म।
और अगर सिर्फ उत्तर प्रदेश सरकार है तो केंद्रीय सरकार सो रही थी क्या?
बट जो ऑफिशियली दिया हैंडओवर हुआ है वो उत्तर प्रदेश सरकार का नाम है कि इन्होंने किया लीगली।
भाई वो जो डॉक्यूमेंट है जिसमें जिस पूरा वो स्पष्ट किया गया ये इतना ही ज़मीन है, उस ज़मीन का इतने फीट यहाँ से, उतने फीट यहाँ से, उतने फीट वहाँ से, वो समझौता है श्री कृष्ण जन्म श्री कृष्ण सेवा संघ और ईदगाह पार्टी।
हम्म। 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 और ये सेवा संघ कुछ नहीं है।
अब ये सेवा संघ के बारे में हम कुछ नहीं कह सकते, कब आई, कहाँ से आई और इसको कि, किसने शक्ति दी, पावर दी कि भाई तुम समझौता कर लो, क्योंकि कटरा केशव देव तो हिंदू पार्टी कभी नहीं आ रही थी।
हम्म। हम्म। बट ठीक है, सरकार ने दिया है तो सरकार ले भी सकती है।
नहीं नहीं, वो तो ले भी सकते हैं, लेकिन हमको ये सोचना चाहिए कि जो हिंदूज
<laughs> हाँ। हम्म।
इतनी सदियों से इतने मुश्किल हालातों में संघर्ष कर रहे थे, तो
उस समाज के साथ गद्दारी किसने की है?
वही।
हम्म। चलिए मैम, बहुत बहुत धन्यवाद इतना विस्तार में बताने के लिए और एक जो अ, अयोध्या को जो न्याय मिला है, उसके जो हिंदू समाज को न्याय मिला है वो काशी और Mathura दोनों में और मिले और और भी बहुत सारे उसके बाद मंदिर बचेंगे।
Thank you, thank you.
जैसे एक मंदिर में मैं गया था विदिशा में, विजय मंदिर, जो अगर आप उसके अ, देख बहुत ब्रिलियंट मतलब मंदिर रहा होगा वो उस समय का, अगर आप आज भी देखें तो उसके जो नक्काशी है और वो सब, तो इस तरीके के बहुत सारे मंदिर हैं।
हाँ, हम्म, मैंने उसके ऊपर लिखा है। हम्म,
तो मैं चाहूँगा कि एक हम मंदिरों के ऊपर अ, एक वार्तालाप करें अ, बहुत जल्दी।
बिल्कुल, ज़रूर।
So thank you so much आपने आने के लिए और इतना समय देने के लिए।
आज हम अ, अंत करेंगे जय श्री राम के।
जय श्री राम।
<laughs> अगली बार जय श्री कृष्णा हो सकता है या हर हर महादेव हो सकता।
<laughs> हर हर महादेव, बिल्कुल।
हाँ, thank you, thank you.
Thank you so much ma'am.